हेलो फैमिली, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा। तो मेरी बेटी आज जब बोली कि मम्मा आज मुझे नूडल्स खाना है और मैं मार्केट वाला नूडल्स खाऊंगी, तो मैंने बोला बेटा मार्केट का नूडल अच्छा नहीं होता है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मिलाई जाती हैं जो कि आपके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। और आपके लिए मैं घर पे ही बना दूँगी, कल संडे है तो फिर घर पे बना दूँगी, क्योंकि जो मार्केट के नूडल्स होते हैं ना, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। वो क्यों लगते हैं, उसका एक रीज़न होता है, क्योंकि उसके अंदर मिलाया जाता है जहर। वो जहर का नाम क्या है? अजीनोमोटो। अजीनोमोटो जो होता है वो मिलाते हैं, उससे क्या होता है कि नूडल्स का, चाउमीन जो भी है, उसका जो स्वाद होता है ना, दोगुना हो जाता है। तो आप कभी भी अपने बच्चों को बाहर का नूडल्स बिल्कुल ना खिलाएं। पैकेट आप ले आएँ, घर पे बनाएं। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर देते हैं। कुछ जानकारी जो मुझे पता थी आपके साथ शेयर किया। यहाँ पे मैंने पानी रखा, पानी गर्म हो गया, तब उसमें मैंने डाल दिया था नमक, थोड़ा सा ऑयल, और उसके बाद जो मैंने hakka noodles लिया था उसके पैकेट डाल दूँगी यहाँ पे। तो यहाँ पे बस डाल दिया। ये 10 से 15 मिनट के बीच में ये बॉयल हो जाएगा। फिर हम इसको छान लेंगे और ठंडे पानी से इसको धो देंगे, जिससे कि वो चिपके नहीं आपस में। तो बस अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई रखा है, उसमें ऑयल डाल दिया है। अब ऑयल डालने के साथ यहाँ पे मैं स्लाइस में कटा हुआ प्याज, ग्रेट किया हुआ अदरक डाल के और इसको भून लेंगे। अदरक का जो फ्लेवर होता है नूडल्स में बहुत अच्छा आता है, एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। उसके बाद जो गाजर है स्लाइस में मैंने कट कर रखा है, गाजर को ऐड करेंगे, क्योंकि गाजर जो है थोड़ा टाइम लेता है हल्का सा पकने में, तो पहले उसको डालेंगे। फिर यहाँ पे मैंने कैबेज को डाल दिया है और कैप्सिकम को डाल दिया है। बस अब इसको हमें हाई फ्लेम पे कुक करना है, क्योंकि जितनी भी चाइनीज रेसिपी होती है उनको हमें हाई फ्लेम पे कुक करना होता है, तभी वो टेस्टी लगती है खाने में। तो बस यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसको हम कर लेंगे, स्वाद के अनुसार यहाँ पे नमक डाल देंगे ताकि सब्जियों में नमक आ जाए। बाकी तो जो इसका टेस्ट मेकर होता है उसमें भी साल्ट होता है, तो उस चीज़ का भी आप ध्यान दे दें। यहाँ पे नूडल्स भी देखिए बॉयल हो गया है, ऐसे आप चेक कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट हो जाता है तो नूडल्स जो है एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो देखिए ट्रांसपेरेंट जैसा हो गया है, मीन्स की हो गया। अब इसको हम छान देंगे। इस तरह से आप कट करते हैं तो ऐसा हो जाता है। तो ये लगभग 10 से बारह मिनट में हो जाता है। अब इसको हम देखिए यहाँ पे इसको ड्रेन, पानी तो ठंडा ही, मौसम ठंडा है तो ठंडा ही आ रहा है। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने इसको ठंडा कर लिया है, और आप चाहें तो थोड़ा ठंडा पानी भी डाल के कर सकते हैं। उससे क्या होता है, उसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाती है। अब यहाँ पे मैंने जो उसके साथ सॉस थी, चिली सॉस, सोया सॉस, वो मैंने डाल दिया, थोड़ा टोमेटो केचप डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। जब भी आप कभी भी ऐसा हो तो आप पहले टेस्ट मेकर डालें और इसके जो साथ में आता है, और अगर आप पहले नूडल डाल देंगे तो नूडल चिपक जाता है। तो पहले सॉसेस करें, उसके बाद नूडल्स डालें, तो आपके नूडल्स कभी चिपकेंगे नहीं। तो फिर क्या यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों हाथों से, दो स्पून से, जैसे भी आप करना चाहें वैसे कर सकते हैं। घर का बना खाना एकदम शुद्ध होता है और उसमें कोई मिलावट नहीं होती है तो हम बाहर का खाना क्यों दें बच्चों को, जब हम घर में ही अच्छा सा शुद्ध बना सकते हैं। तो इसी तरह से हमने भी घर में बना लिया है और बच्चे भी खुश, मैं भी खुश, क्योंकि बाहर का खिलाने से अच्छा है घर का खिलाएँ। तो आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। और अब जो है ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम लास्ट में इसका टेस्ट मेकर डाल देंगे, जो कि स्वाद को दोगुना कर देता है। इसके साथ में नमक होता है तो नमक आप सब्जियों के हिसाब से ही डालें। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने विनेगर डाल दिया है, जिससे कि स्वाद अच्छा हो जाता है विनेगर डालने से। तो बस अब हमारी जो नूडल्स है बन के रेडी हो गई है। तो बच्चों ने संडे को नूडल्स के साथ एंजॉय किया, बहुत अच्छा लगा। बोली, मम्मा, ये तो मार्केट से भी अच्छा है। तो आप भी मार्केट वाला बंद करके अपने बच्चों को घर वाला नूडल्स खिलाएँ। बनाना बहुत आसान है, पंद्रह से बीस मिनट में बन जाता है। अगर आप दोनों चीज़ें एक साथ करते हैं तो पंद्रह मिनट में ही बन जाता है। अब यहाँ पे हमने एक प्लेट में इसको सर्व कर दिया है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा खिला खिला एकदम अलग, बिल्कुल चिपका नहीं है। हमारे नूडल्स बन के रेडी हो गए हैं। ये नूडल्स आप कभी भी बना के खा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, स्नैक्स में खा सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप सब मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। और थोड़ा मेरा गला ख़राब है तो उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि जो है अभी थोड़ा सा मौसम भी चेंज हो रहा है, मैं बाहर भी गई थी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।